दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए एक बेहतरीन खबर है। इंडियन ब्रांड यानी देसी कंपनी Raft मोटर्स ने इंडिया के अंदर अपना एक e-Scooter लॉन्च कर दिया है और इस स्कूटर को लॉन्च करने के साथ ही उसने एक बहुत ही बढ़िया कमाल भी कर दिया है। अब आप सोच रहे होंगे कि Raft मोटर्स ने ऐसा क्या कमाल कर दिया है। Raft मोटर्स ने सिंगल चार्ज में सबसे ज़्यादा इंडिया के अंदर नहीं पूरे वर्ल्ड के अंदर रेंज देने वाली एक e-Scooter को लॉन्च किया है। अगर आप इसको सिंगल चार्ज कर लेते हैं तो पूरे वर्ल्ड में अभी तक कोई ऐसा स्कूटर नहीं है जो इससे ज़्यादा आपको रेंज देता हो। Raft मोटर्स ने इलेक्ट्रिक व्हीकल के बाजार में इंडस एनएक्स को लॉन्च करके तहलका मचा दिया है। यह दुनिया का पहला और एकमात्र ऐसा स्कूटर है जो सिंगल चार्ज में सबसे ज़्यादा रेंज देता है, यानी सिंगल चार्ज करने के बाद यह सबसे ज़्यादा किलोमीटर चल सकता है। इसके साथ ही कंपनी आपको इस स्कूटर पर एक लाख किलोमीटर तक की वारंटी देती है, जो ड्यूअल बैटरी और 10 एम्पियर की चार्जिंग के साथ आता है। राफ्ट के latest Indus NX electric scooter में आपको नेक्स्ट जनरेशन फीचर जैसे reverse gear theft alarm, keyless start, remote locking, stylish disc brake और चाइल्ड सेफ पार्किंग जैसे फीचर्स दिए गए हैं। Raft मोटर्स ने इंडस एनएक्स को तीन वेरिएंट में लॉन्च किया है। पहला वेरिएंट पोर्टेबल बैटरी के साथ आता है जिसकी कैपेसिटी 45 वोल्ट और 65 एएच की है, जो सिंगल चार्ज में आपको 156 किलोमीटर तक की रेंज प्रदान करता है। इस स्कूटर की कीमत मुंबई एक्स शोरूम के हिसाब से one lakh eighteen thousand five hundred rupees के अप्रोक्स आपको मिल जाती है। दूसरा वेरिएंट आपको नॉन रिमूवेबल बैटरी जो 45 वोल्ट और 135 एएच की लिथियम आयन की कैपेसिटी के साथ आता है। इसको सिंगल चार्ज करने के बाद यह आपको 324 किलोमीटर तक की रेंज ऑफर करता है। इस वेरिएंट की कीमत मुंबई एक्स शोरूम के हिसाब से one lakh ninety one thousand nine hundred rupees के अप्रोक्स आपको मिल जाती है। वहीं अगर इसके टॉप वेरिएंट की बात करें तो यह इसका top variant dual battery options के साथ आता है, जिसकी बैटरी कैपेसिटी 9.6 किलोवाट की है, जो सिंगल चार्ज करने के बाद आपको अप्रोक्स 500 यानी 500 किलोमीटर तक की रेंज देता है, जो अब तक दुनिया में सबसे ज़्यादा है। वहीं इसकी एक्स शोरूम प्राइस आपको approx two lakh fifty seven thousand rupees के अप्रोक्स आपको मिल जाती है। वहीं अगर इसकी डीलरशिप की बात करें तो Raft मोटर्स की अप्रोक्स 550 से ज़्यादा सिटी में डीलरशिप है। वहीं Raft मोटर्स का कहना है कि 2022 तक वह भारत के सभी शहरों में अपने शोरूम स्थापित कर लेगा और वहीं 2023 तक कंपनी हर एक देश में अपनी मौजूदगी बनाना चाहती है। Raft मोटर्स ने पूरे देश में इंडिया के अंदर डीलरशिप के लिए आवेदन भी मांगे हैं। जिस शहर में उनका डीलर नहीं है तो आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। कुछ समय पहले ही Raft मोटर्स ने फोर्ड इंडिया के कर्मचारियों और डीलरों को भी मौका देने की पेशकश की थी कि आप उनकी डीलरशिप को ले सकते हैं। Raft Motors इलेक्ट्रिक व्हीकल के साथ कंज्यूमर प्रोडक्ट भी बनाती है, जैसे इनके आपको एलईडी टीवी देखने को मिल जाएंगे। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए हमारे Electric India चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।